Sentiment analysis इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक, लेकिन इसको अभी तक किसी ने एड्रेस नहीं किया, कितनी बुरी बात है। आपका भाई आ गया प्रॉपर चीजों को राइट मैनर में आपको एक्सप्लेन करने के लिए। तो सबसे पहले अब आप ये समझें कि Sentiment Analysis होता क्या है, ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। लेकिन थोड़ा सा इंट्रो दे दूं कि आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में सबसे पहले हम समझेंगे Sentiment Analysis क्या होता है। Sentiment Analysis explain करने के बाद मैं आपको वो पर्टिकुलर एस्पेक्ट्स बताऊंगा जिनको देखना है आपने और जिनकी हेल्प से आपको पता चलेगा कि मार्केट में करंट सेंटीमेंट्स क्या चल रहे हैं और उन पर्टिकुलर सेंटीमेंट्स के चलने की वजह से मार्केट किस तरह से परफॉर्म कर सकती है। ये जो पर्टिकुलर थर्ड पॉइंट है हम उसमें स्टडी करेंगे। तो without any further ado video start करते हैं। सबसे पहले आप ये समझें कि सेंटीमेंट बोलते हैं आपके एहसासात को, यानी आप क्या सेंटीमेंट्स रख रहे हैं। हम पर्टिकुलर कभी भी कन्वर्सेशन में, नॉर्मल कैजुअल कन्वर्सेशन में बोल देते हैं कि ज्यादा सेंटी ना हो यार, यानी बहुत ज्यादा हसास ना बन। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में Sentiment Analysis बोलते हैं वो पर्टिकुलर एनालिसिस जहां पे लोगों के एहसास शामिल हो जाते हैं, जज्बात शामिल हो जाते हैं। यानी सिंपल टर्म्स में, सिंपल लैंग्वेज में लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, मेजॉरिटी जो traders हैं उनकी क्या फीलिंग्स हैं, क्या उनकी फीलिंग अच्छी है, क्या उनकी फीलिंग बुरी है, और उनकी अच्छी या बुरी फीलिंग ऑब्वियसली मार्केट को भी अच्छा या बुरा करती है। तो ये आपको अब अच्छे से समझ आ चुका है कि Sentiment Analysis होता क्या है। अब आपने इसको एनालाइज किस तरह से करना है प्रॉपरली। देखिए मार्केट में हमारे पास मेथड्स एक ही चीज को एक्सप्लोर करने के लिए थाउजेंड्स हो सकते हैं, लेकिन अभी पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको दो स्ट्रॉन्ग मेथड्स बताऊंगा जिसकी हेल्प से आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से प्रॉपर Sentiment Analysis जो है आपने परफॉर्म करना है। उसके बाद हम देखेंगे कि वो किस तरह से मार्केट को जो है मूव करवा सकता है। जो सबसे पहली चीज है वो है फंडिंग रेट। अब आपको नहीं पता अगर फंडिंग रेट क्या होता है तो आई बटन पे क्लिक करें, मैंने इन डेप्थ यहाँ पे फंडिंग रेट्स को एक्सप्लेन किया था कि हमारे पास एक स्पेसिफिक डिजिट है 0.01, अगर उससे ऊपर डिजिट्स हो जाए इसका मतलब लॉन्ग्स ओपन है, उससे कम डिजिट्स हो जाए तो उसका मतलब शॉर्ट्स ओपन है। मैं आपको जनरल ओवरव्यू दे देता हूं कि फंडिंग रेट सिंपली बोलते हैं कि इस वक्त ज्यादा लॉन्ग्स ओपन है या शॉर्ट्स ओपन है। यानी इस वक्त पर्टिकुलर जो इंडिविजुअल्स हैं ऑब्वियसली ये उनके एहसास को, उनकी फीलिंग्स को भी बता रहा है कि उन्होंने लॉन्ग ओपन किए हुए हैं वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट ऊपर जा सकती है, या उन्होंने शॉर्ट ओपन किए हुए हैं वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट नीचे गिर सकती है। आप स्पॉट ट्रेडिंग करते हैं या कोई भी पर्टिकुलर ट्रेडिंग करते हैं, फ्यूचर्स traders के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको मास्टर किए बगैर आप स्पॉट ट्रेडिंग में भी कामयाब नहीं बन सकते हैं। तो ये आपने चीज समझ लेनी है। और अब आप दूसरी चीज समझें कि हमारे पास 0.01 न्यूट्रल नंबर है, जब भी डिजिट से ऊपर होंगे इसका मतलब लॉन्ग्स ओपन है, इससे कम हो जाएंगे इसका मतलब है शॉर्ट्स ओपन है। और अगर मैं इससे भी ज्यादा सिंपलेस्ट टर्म्स में कहूं तो जब भी आप कॉइन ग्लास पे जाएंगे, आपके सामने जो भी आपको ये पेज नजर आ रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पे इस वक्त ग्रीन ग्रीन आपको चीजें ज्यादा नजर आ रही हैं, ज्यादा डिजिट्स ग्रीन है। ज्यादा ग्रीन डिजिट्स का मतलब है कि ज्यादा शॉर्ट्स ओपन हुए हैं, ज्यादा अगर यहाँ पे रेड होते हैं इसका मतलब है ज्यादा लॉन्ग ओपन है। अब इसका Sentiment Analysis से क्या ताल्लुक है, ये चीज आप समझें। जब भी जब भी हमारे पास ज्यादा शॉर्ट्स ओपन होंगे हाई प्रोबेबिलिटी है मार्केट ऊपर चली जाए। अब ऐसा क्यों है? इसका बहुत सिंपल रीजन है कि जब भी कोई फ्यूचर्स ट्रेडर जो कि स्टॉप लॉस यूज नहीं करता और सिंपली मार्केट में एंटर करता है तो मार्केट उसको एक खास वैल्यू दे देती है, एक्सचेंज उसको खास एक प्राइस दे देती है कि अगर प्राइस उसके अगेंस्ट उस डायरेक्शन में जाए और एक पर्टिकुलर लेवल तक जाए उसका अकाउंट वॉश हो जाएगा, जिस प्राइस को लिक्विडेशन प्राइस कहा जाता है। और जब भी ज्यादा traders एक खास डायरेक्शन में पोजीशन ओपन करते हैं तो उस डायरेक्शन के against majority of the liquidations जो हैं वो जमा हो जाती हैं एज अ क्लस्टर। अब होता ही है कि जो मार्केट मैनिपुलेटर्स हैं, वेल्स एक्सचेंजेस हैं, जो मिल के मार्केट में कोई भी फंड ले आ सकते हैं, वो सिंपली कोई भी फंड ला के मार्केट में उन पर्टिकुलर जो लिक्विडेशंस हैं उनको हंट करते हैं। अब जरूरी नहीं है कि वो फंड लाएं, वो ऐसे भी हंट कर सकते हैं, लेकिन आपको इससे अच्छा आइडिया हो गया है कि किस तरह फंडिंग रेट्स की हेल्प से आप जो Sentiment Analysis है वो परफॉर्म कर सकते हैं और आपको उसको देख के समझ आ जाएगी कि लॉन्ग ज्यादा ओपन है या शॉर्ट ज्यादा ओपन है, मार्केट अब किस तरफ जो है जा सकती है। मैं फर्दर एक और चीज ऐड कर दूं, सिर्फ फंडिंग रेट्स की बेस पे, सिर्फ Sentiment Analysis की बेस पे आप जो है ये नहीं देखते मार्केट एक खास डायरेक्शन में निकलने लगी है, बल्कि आप उसको कंबाइन करते हैं प्राइस एक्शन के साथ। और अगर आपको नहीं पता प्राइस एक्शन क्या होता है, सिंपली प्लेलिस्ट में जाएं, मैं इन डेप्थ आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर रहा हूं। और जो कंटिन्यूस अपडेट्स हैं जो मैं Whatsapp और फ्री Telegram Group में देता हूं, डिस्क्रिप्शन में आपको उनके भी लिंक मिल जाएंगे, आप उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन बैक टू द टॉपिक, और ये अब आपको समझ आ चुका है कि किस तरह से जो हमारे पास Sentiment Analysis है सिर्फ उसकी बेस पे आपने ट्रेड नहीं करना, बल्कि उसको कंबाइन करना है प्राइस एक्शन के साथ। पहला फंडिंग रेट्स क्लियर हो गया। जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है वो है फियर एंड ग्रीड इंडेक्स। अब आपको एक सामने फियर एंड ग्रीड इंडेक्स नजर आ रहा होगा, इसको आप देखें तो इसमें सिंपली यहां पे नजर आ रहा है फियर एंड ग्रीड इंडेक्स में कि ज्यादा लोग इस वक्त फियर में है या ग्रीड में है। और सिंपल अगर मैं आपको इसको टर्म्स में एक्सप्लेन करूं तो जब भी हमारे पास लोग डर जाते हैं, लोगों को लगता है मार्केट गिर जाएगी और बहुत ज्यादा वो जो है आप समझे एक कंफ्यूजन का शिकार हो जाते हैं, वही पर्टिकुलर टाइम्स होते हैं जब मार्केट पंप होती है। और इसी तरह जब लोग बहुत ज्यादा ग्रीडी होने लग जाते हैं तो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स जो है आपको टॉप पे नजर आएगा। आपको यहाँ पे चार्ट पे सारी वैल्यूज नजर आ रही होंगी कि किस वैल्यू पे कितने ज्यादा जो सेंटिमेंट्स हैं लोगों के वो बदल रहे हैं, क्या वो ग्रीडी हैं, क्या वो न्यूट्रल हैं या वो फियर में हैं। और जब भी लोग फियर में होते हैं या एक्सट्रीम फियर में होते हैं, वो मार्केट में एक अच्छा टाइम होता है बाइंग करने के लिए, लेकिन प्राइस एक्शन को साथ कंबाइन करना जरूरी है। साथ ही जब एक्सट्रीम ग्रीड में होते हैं वहां पे हमें जो है मार्केट गिरते हुए नजर आती है। अब आपने हरगिज़ इसको ये नहीं समझना कि बस ग्रीड में हुआ और फौरन गिर गया, ग्रीड में कंटिन्यूसली चल भी सकता है कुछ टाइम के लिए, और इसीलिए मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ प्राइस एक्शन का कंबाइन करना जरूरी है। लेकिन आप एक चीज समझना कि जब आप बुल मार्केट देखेंगे, अभी हमारे पास अपकमिंग सिक्स सेवन मंथ्स बहुत ज्यादा बुलिश है, अगर आप चाहते हैं उस पर भी मैं वीडियो बनाऊं कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। तो सिंपली वहां पे जो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स है वो आपको टॉप पे जाता हुआ नजर आएगा। फिर आप प्राइस एक्शन जो है उसको उसके साथ कंबाइन करके देख सकेंगे कि मार्केट जो है कहां से गिर सकती है। एग्जैक्टली कोई भी नहीं बता सकता, ऑब्वियसली मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे हो तो बिल्कुल एग्जैक्ट प्रिसाइज लेवल कोई भी आइडेंटिफाई कर ही नहीं सकता, लेकिन हम प्रोबेबिलिटी की गेम पे जो है अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना ज्यादा जा सकती है। और ये जो पर्टिकुलर Sentiment Analysis है ये उसमें हमारी बहुत ज्यादा हेल्प करता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आ गई होगी Sentiment Analysis क्या होता है, किन किन पर्टिकुलर दो फैक्टर्स हैं जिनको आपने देखना है और उनमें क्या डाटा है जिसकी हेल्प से मार्केट का नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, इसका भी आपको अच्छे से आइडिया लग गया होगा। तो वीडियो एंड करते हैं। वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना आपका काम है, क्योंकि मैं अपना काम कर चुका हूं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।